चैप्टर का नाम है घातांक और करणी, इंग्लिश में कहते हैं Indices and Surds. ये घातांक करणी का पार्ट फाइव है। पार्ट फोर तक समझे थे दस क्वेश्चन, अब समझते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन। तो ग्यारहवां क्वेश्चन जो है वो zero point zero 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 बत्तीस पूरे की पावर जो है जीरो पॉइंट सिक्स का मान क्या होगा। यह क्वेश्चन मेट्रो रेलवे दो हज़ार दो में आ चुका है। तो इसको करने का तरीका यह है कि पॉइंट के बाद में कितने अंक हैं उतनी नीचे जीरो बढ़ा लो यहाँ। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं बत्तीस और बटे में पॉइंट के बाद में कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दस की पावर पाँच लिख सकते हैं, दस की पावर पाँच और पूरे की पावर कितनी है, जीरो पॉइंट सिक्स। अब बत्तीस को घात के रूप में क्या कैसे लिखेंगे, तो बत्तीस को घात के रूप में अगर लिखेंगे तो कितना आएगा, तो वो होता है दो की पावर पाँच। ये पहले भी वीडियो में डिस्कस हो चुका है, अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप ऐसे समझ सकते हैं। दो एकम दो, दो छंग बारह, दो अट्ठे सोलह, दो चौक आठ और दो दूनी चार और दो एकम दो। दो कितनी बार आ रहा है, दो आ रहा है पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार आ रहा है, दो आ रहा है पाँच बार, तो यानी पाँच पावर लगा दिए यहाँ पर। जितनी बार आता है वो संख्या ये बताती है कि कितनी बार आया वो नंबर, तो ये पाँच बार आ रहा है वो नंबर। तो दो बत्तीस को घात के रूप में अगर चेंज करेंगे तो दो की पावर पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बत्तीस को दो की पावर पाँच के रूप में चेंज कर लेंगे। तो दो की पावर पाँच और बटे में दस की पावर पाँच और पूरे की पावर कितनी जाएगी, जीरो पॉइंट सिक्स। आगे दो की पावर भी पाँच है, दस की पावर भी पाँच है यहाँ पर, तो हम लिख सकते हैं दो बटे दस की पावर पाँच और पूरे की पावर कितनी है, जीरो पॉइंट सिक्स। अब हम चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं या फिर रहने दे, दे सकते हैं या हटा सकते हैं। इसके लिए पॉइंट हटाएंगे और एक जीरो आ सकता है यहाँ पर। अब क्या करेंगे यहाँ पर, ये जो इसे मान सकते हैं पूरा ए दो बटे दस के लिए, और ये मान सकते हैं एम पावर और ये मान सकते हैं एन पावर। तो ए की पावर एम की पावर एन, फॉर्मूला क्या होता है, ए की पावर एम की पावर एन, ए की पावर एम एन। तो यहाँ पर वही फार्मूला लगा देना है, दो बटे दस की पावर जो है वो एम और उसकी गुणा किससे कर देनी है, एन से। एन का मतलब है छः बटे दस, तो पाँच दूनी दस और दो तिया छः। अब दो का क्यूब दो बटे दस का क्यूब हो जाएगा, दो बटे दस का क्यूब हो जाएगा। तो जब दो बटे दस का क्यूब करेंगे तो दो का क्यूब कितना आ जाएगा, आठ, और दस का क्यूब कितना आ जाएगा, एक हज़ार। और जब इसे पॉइंट के रूप में बदलेंगे तो जब हमें ये नीचे से जीरो हटाने होते हैं तो हम क्या करते हैं, पीछे से पॉइंट गिन लेते हैं। तो तीन जीरो है नीचे, एक दो तीन, जीरो को हटाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आठ लिखकर पीछे से तीन अंक के बाद में जीरो लगा देंगे। तो यहाँ पर तीन अंक तो है नहीं, तो तीन अंक बनाएंगे, तो एक दो और तीन, तीन के बाद में पॉइंट लगा दिया। अब इसके आगे कितने भी जीरो लगा दो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो आठ, इस जीरो से कोई मतलब नहीं है।
ये गिनते हैं पीछे से। तो तीन अंक हैं, एक दो तीन, तो तीन अंक हैं तो पीछे से हम ऊपर वाले नंबर में पीछे से तीन अंक के बाद में पॉइंट लगा देंगे। तो एक दो तीन, अब यहाँ पर दो अंक तो थे नहीं तो हमने क्या किया, वहाँ पर जीरो लगा दिया। इसके बाद में जीरो लगाया है वो सिर्फ इसलिए कि थोड़ा ठीक लगे कि हाँ यहाँ पर पॉइंट है। तो पॉइंट से पहले जीरो लगाया जाता है वो सिर्फ सौ के लिए लगाया जाता है, दिखाने के लिए। तो इसका आंसर कितना आ गया, zero point zero zero eight आ गया। अगला क्वेश्चन समझते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है पाँच की पावर सात गुणा पाँच की पावर चार भाग पाँच की पावर आठ का मान क्या होगा। ये क्वेश्चन जो है RRB Mumbai group D में आ चुका है 2003 में। तो इसको सॉल्व करने का तरीका इजी है क्वेश्चन। तो पाँच की पावर सात गुणा, या डायरेक्टली आप ऐसे कर सकते हैं पाँच की पावर सात को। अब यहाँ पर देख सकते हैं दूसरी लाइन लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर बेस दोनों सेम है, या दोनों बेस क्या है, सेम है। ये तो भाग में आ जाएगा, तो जब बेस सेम होते हैं तो एक बेस लिख लेते हैं यहाँ पर, और पूरी पावर कितनी है, अब इनका क्या करेंगे, घातों को जोड़ लेंगे यहाँ पर, तो चार और सात कितना जाएगा, ग्यारह, और भाग है तो बटे में आ जाएगा ये, या गुणा में यहाँ लिख सकते हैं, फिर बटे में लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर डायरेक्टली हम बटे में लिख सकते हैं पाँच की पावर आठ, या पाँच की पावर आठ से पाँच की पावर आठ कट जाएगी और पावर कितनी बचेगी, तीन, तो पाँच की पावर तीन आ गया, और उत्तर कितना जाएगा, एक सौ पच्चीस। पाँच की तीन बार आपस में गुणा करेंगे, पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है रूट दो प्लस रूट दो प्लस रूट दो फिर प्लस फिर रूट दो, यानी हमको इसको करणी भी कह सकते हैं, रूट भी कह सकते हैं, और ये अनंत बार है। तो आपको मैंने समझाया था पार्ट टू में करणी संबंधित बेसिक पॉइंट कि हमें क्या करना है, जो इसके अंदर दिया होता है उस नंबर को आप निकाल लें और उसके फैक्टर कर लें आप। तो जब हम दो के फैक्टर करेंगे तो दो गुणा एक आएगा, और इसके क्रमागत फैक्टर करते हैं। क्रमागत का मतलब है कि अंतर सिर्फ दोनों नंबरों के बीच में एक रहना चाहिए, तो दो में से एक घटाएंगे कितना जाएगा, एक। तो ये इसके क्रमागत फैक्टर हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे होते, जैसे मान लो सपोज that यहाँ पर तीन लिखा होता, इसकी जगह पर तीन लिखा होता, तो इसको हम ऐसे ही तो लिखते इस तरीके से तीन गुणा एक, तो ये क्रमागत फैक्टर नहीं हुए। इसके क्या नहीं हुए, क्रमागत फैक्टर नहीं हुए। क्यों नहीं हुए, क्योंकि अंतर कितना आ रहा है, तीन में से गया दो बच रहा है, तो अंतर सिर्फ दो आ रहा है यहाँ पर, तो दो अंतर आना नहीं चाहिए, तो इसका मतलब ये क्रमागत नहीं हुए। अगर क्रमागत गुणनखंड नहीं होते हैं तो ये इससे और कठिन वाला क्वेश्चन ये होगा, तो वो आएगा रूट तीन वाले में, और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, जितने भी क्वेश्चन है उनके फैक्टर हो सकते हैं, तब तो वो ईजी क्वेश्चन है। अगर वो नहीं फैक्टर हो रहे हैं तो इसका मतलब थोड़ा और कठिन है उससे क्वेश्चन। तो यहाँ पर इसके फैक्टर हो पा रहे हैं, तो यहाँ पर बड़ा वाला नंबर जो होगा, यानी जो दो गुणा एक में बड़ा वाला जो नंबर आ रहा है प्लस का दो, यानी दो आ रहा है, वो तो प्लस का होता है दो, वो उत्तर होगा इसका प्लस का दो, और जो छोटा वाला आ रहा है वो माइनस का एक होता है। तो यानी दो उत्तर होते हैं इसके, एक प्लस का दो और एक माइनस का वन। तो इसका उत्तर आ गया प्लस का दो और माइनस का वन। बड़ा वाला नंबर हमेशा किसका होता है, वो प्लस का होता है, छोटा वाला नंबर माइनस का। लेकिन अगर यहाँ पर माइनस का होता है, यहाँ पर नंबर, ये माइनस चिन्ह लगा होता है यहाँ पर, तो बड़ा वाला जो होता है वो माइनस का और छोटा वाला जो है वो प्लस का होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि तो ये रहा अगला क्वेश्चन, करणी का संख्या बारह या रूट बारह माइनस रूट बारह, फिर माइनस, फिर उसके अंदर भी रूट बारह, फिर उसके अंदर भी माइनस का रूट बारह, तो इस तरीके से अनंत बार तक चलेगी। ये question R R B A S M आए हुए हैं। तो पिछला वाला जो क्वेश्चन था उसमें प्लस का था नंबर और दो था, यानी नंबर तो कोई सा हो सकता है। अब यहाँ पर क्या है, प्लस की जगह माइनस है, तो इसको सॉल्व करने का तरीका ये है, उस नंबर को निकाल लो जो करणीगत संख्या है और उसके जो है वो क्रमागत गुणनखंड कर लो। अगर नहीं होते तो इसका मतलब ये थोड़ा और कठिन है। तो इसके क्रमागत गुणनखंड हो सकते हैं चार तिया बारह, अंतर कितने का आ रहा है, एक का अंतर आ रहा है। अगर अंतर एक का आ रहा है तो इसका मतलब ये हुआ, अब यहाँ पर देखेंगे माइनस है या प्लस है, अगर माइनस है तो, तो बड़ा वाला प्लस का होगा, अगर यहाँ पर प्लस है तो अगर यहाँ पर प्लस है तो इसका मतलब बड़ा वाला प्लस का होगा, अगर यहाँ माइनस है तो इसका मतलब हुआ बड़ा वाला माइनस का होगा। तो यहाँ पर माइनस का चार और कॉमा प्लस का तीन, ये आपको ध्यान रखना है। अगर यहाँ माइनस आता है तो बड़ा वाला माइनस का हो जाएगा और यहाँ पर बड़ा वाला माइनस का और छोटा वाला प्लस का। अगर यहाँ प्लस का होता तो बड़ा वाला प्लस का और छोटा वाला माइनस का। जैसे यहाँ पर देख सकते हो पिछला वाला क्वेश्चन जो था वो ये था रूट दो वाला, तो यहाँ पर इसके दो क्रमांक गुणनखंड हुए, यहाँ प्लस का चिन्ह था तो इसलिए बड़ा वाला प्लस का हुआ, छोटा वाला माइनस का। अगर इसकी जगह माइनस का हो जाए, माइनस का चिन्ह आ जाए अंदर तो क्या होगा, माइनस का चिन्ह होगा तो यहाँ पर बड़ा वाला माइनस का हो जाएगा और छोटा वाला प्लस का रहेगा। ये ध्यान रखना है आपके लिए। अगला क्वेश्चन, ये रहा अगला question, root one plus root one plus फिर रूट वन फिर प्लस रूट वन प्लस, इस तरीके से अनंत बार तक चलता रहेगा। S S C C G L में आया हुआ है। अब ये वाला क्वेश्चन जो है थोड़ा डिफिकल्ट है, क्यों? क्योंकि हम एक के फैक्टर करेंगे तो एक का फैक्टर एक गुणा एक ही होगा, एक का फैक्टर एक गुणा एक ही होगा, तो इसमें अंतर तो जीरो का आ रहा है, तो ये इसका मतलब ये क्रमागत गुणनखंड नहीं हुए, तो ये गलत तरीका है, ऐसे नहीं होगा ये, तो ये पहचानने का तरीका है। अब ये कैसे होगा, तो इसको करने का तरीके दो हैं, एक तो है इसका किताबी तरीका और एक है कि पाँच सेकंड में कर लो आप इसके लिए, पाँच या दस सेकंड में कर लो आप इसके लिए, और एक है कि दो मिनट लगा दो इसमें। तो हमें करना है कंपटीशन, कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से दस सेकंड में मैक्सिमम। तो कैसे करेंगे, तो वो करने का तरीका ये है कि वो फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा आपके लिए। तो फॉर्मूला क्या है, फोर ए प्लस वन और plus minus one upon two.
ए का मतलब है यहाँ पर वन, तो रूट में फोर गुणा वन और प्लस वन और प्लस माइनस अपॉन टू, चार एकम चार और एक पाँच आ जाएगा यहाँ पर, तो चार एकम चार और एक पाँच, तो यहाँ पाँच रूट में पाँच आ जाएगा और plus minus one upon two. Root पाँच की अब वैल्यू यहाँ पर निकालना थोड़ा सा कठिन है, बस इसको भी पॉइंट को याद रखना है। इसमें दो कठिनाइयाँ हैं, एक तो फॉर्मूले को याद रखना और एक जो है वो रूट पाँच का मान निकालना है यहाँ पर। तो रूट पाँच का मान निकालने का तरीका यही है, वर्गमूल से आपको निकालना पड़ेगा। वैसे पता नहीं होता कि पाँच का मान क्या होता है, ये वर्गमूल से ही निकाला जाता है, वर्गमूल विधि से, और इसी से ही सब निकालते हैं। तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, यहाँ पर आ गया चार, और जितने से हम भाग देते हैं उतना हम जोड़ लेते हैं, तो यहाँ पर जोड़ लिया, जितने से भाग दिया उतना ही फिर दोबारा जोड़ लेते हैं। तो दो और दो कितना आ गया चार, पहले ध्यान रखना है इसे, दो दूनी चार आ गया, कितने से भाग दिया था दो से, फिर दोबारा दो जोड़ दिया इसमें, अब दो और दो कितना आ गया चार हो गया, पाँच में से चार जाएगा कितना हो जाएगा एक। अब क्या चार से एक को भाग दे सकते हैं, नहीं दे सकते, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर पॉइंट यहाँ लगाएंगे और दो जीरो यहाँ बढ़ाएंगे और दो जीरो जो है वो यहाँ बढ़ाएंगे। अब क्या इकतालीस एकम इकतालीस और बयालीस दूनी चौरासी, बयालीस दूनी चौरासी आ जाएगा, ये आ गया चौरासी। तो हमारा पॉइंट का मान निकल आया दो पॉइंट दो आ गया। इसका मतलब ये हुआ रूट पाँच का मान कितना आ गया, रूट पाँच का मान आ जाएगा कितना दो पॉइंट दो। तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं रूट पाँच का मान दो पॉइंट दो और plus minus one upon two. तो दो पॉइंट दो में एक बार तो प्लस का चिन्ह लेंगे यहाँ पर, तो पहली बार जो है प्लस चिन्ह लेने पर, ये लिखना नहीं कंपटीशन में, आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं मैं। तो प्लस चिन्ह लेंगे तो दो पॉइंट दो और प्लस का वन अपॉन टू जब जोड़ेंगे तो तीन पॉइंट कितना आ जाएगा, तीन पॉइंट दो आ जाएगा। और तीन पॉइंट दो को जब हम बत्तीस को आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह और एक पॉइंट छः। तीन पॉइंट दो का आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा एक पॉइंट छः। अब ऋण चिन्ह लेने पर यानी माइनस का चिन्ह लेने पर, माइनस चिन्ह लेने पर, माइनस का चिन्ह लेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर जो है वो दो पॉइंट दो और माइनस वन अपॉइंट टू, तो यहाँ पर दो पॉइंट दो में से एक पॉइंट एक जाएगा तो कितना हो जाएगा एक, एक पॉइंट दो और बटे में दो। जब बारह का आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा छः, तो जीरो पॉइंट छः आ जाएगा। तो यहाँ पर दो उत्तर आ गए, एक तो एक पॉइंट छः और एक दूसरा आ गया जीरो पॉइंट छः। ये थोड़ा सा कठिन क्या है इसमें, कठिनाई इसमें दो हैं। एक तो कठिनाई ये है कि आपको फॉर्मूला याद रखना है और दूसरा पॉइंट जो रखना है याद आपके लिए वो रूट में आपको मान निकालना है वर्गमूल में। ये आपको सीखना पड़ेगा। ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है और बार बार आता है। ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है इसका, ये चैप्टर का, ये इसका जो है डिफिकल्ट क्वेश्चन है। तो ये इस तरीके से हर क्वेश्चन में इस तरीके का जो क्वेश्चन होगा, ये जिसके फैक्टर नहीं हो पाएंगे, उन सभी में रूट का मान आपको निकालना पड़ेगा इस वर्गमूल वाली विधि से। अगर नहीं आता है आपके लिए तो इसे स्ट्रॉन्ग कर लें आप इसके लिए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है।